दोस्तों, कुछ दिन पहले मैं आप लोगों को एक वीडियो में बताया था कि कैसे इंडिजनाइजेशन को अधिक तरजीह देने के बाद अब जो भारत के स्वदेशी डिफेंस इंडस्ट्री है वो भी प्रॉफिट में आगे बढ़ रहा है और कैसे fiscal ईयर 2022 में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का रिकॉर्ड रेवेन्यू जनरेट हुआ। और अब खबर ये आ रहा है कि खाली हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड नहीं बल्कि शिप बिल्डिंग इंडस्ट्री में भी भारत के लिए fiscal ईयर 2022 बहुत ही सुखद रहा, क्योंकि रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि कोविड नाइन्टीन के चैलेंज के बावजूद defence public sector undertaking Garden Reach Ship Building and Engineering Limited का fiscal ईयर 2022 में रिकॉर्ड हाईएस्ट टर्नओवर हुआ, जो करीब करीब 1750 करोड़ रुपया का है। और दोस्तों, आपको जान के हैरानी होगा कि ये ग्रोथ जो है ये उससे पहले साल के मुकाबले में करीबन 53 परसेंट अधिक है। इवन कंपनी के तरफ से ये भी घोषणा किया गया कि पिछले वित्तीय वर्ष में कंपनी के द्वारा रुपीस दस के इक्विटी शेयर में करीबन चार रुपए पचानवे पैसे डिविडेंड इन टर्म हासिल किया गया, जो कि इससे पहले वित्तीय वर्ष मतलब साल 2020-21 के दरमियान केवल मात्र तीन रुपया पचासी पैसा था, जो कि एक तरीके से ये रिफ्लेक्ट करता है कि पिछले fiscal ईयर में ग्रोथ करीबन 28.57% खाली इस मामले में हुआ। दोस्तों, फिलहाल Garden Reach Ship Building की तरफ से करीबन 27 जहाजों के कंस्ट्रक्शन का काम किया जा रहा है, जिनमें तीन प्रोजेक्ट 17A stealth frigate, चार survey vessel, छह patrol बोट केवल मात्र Indian Navy के लिए है, जबकि दूसरी तरफ India Coast Guard के साथ साथ घाना और Bangladesh के लिए भी जहाजों का निर्माण का काम Garden Reach Ship Building and Engineering Limited की तरफ से किया जा रहा है। इवन दोस्तों, Garden Reach Ship Building and Engineering Limited की तरफ से पिछले साल ही Seychelles को पहला patrol बोट निर्माण करके दिया गया। इवन इसके बाद कमर्शियल मार्केट के लिए कंपनी के तरफ से होवरक्राफ्ट और electric ferries का भी निर्माण के ऊपर काम किया जा रहा है। इवन दोस्तों, इसके अलावा commercial segment, defence और ship repair के सेक्टर में बिजनेस अपॉर्चुनिटी को बढ़ाने के लिए कंपनी की तरफ से एक बहुत बड़ा स्ट्रेटेजिक मूव को आगे बढ़ाया गया, जिसके तहत कंपनी ने हाल ही में ही Syama Prasad Mookerjee Port जो कि Kolkata में है उसके साथ एक concession agreement के ऊपर भी हस्ताक्षर किया है, जिसके तहत पोर्ट के लिए तीन ड्राई डॉक के डेवलपमेंट और ऑपरेशन का काम Garden Reach Ship Building and Engineering Limited की तरफ से किया जाएगा। और दोस्तों, रेवेन्यू जनरेट के सबसे बड़े स्टेप के रूप में कंपनी के तरफ से स्किल डेवलपमेंट, इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेडेशन और एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी क्रिएशन को भी देखा जा रहा है। Garden Reach Ship Building global shipyards के साथ भी कई तरीके के एमओयू के ऊपर हस्ताक्षर किया हुआ है, जिसके तहत शिप बिल्डिंग के सेक्टर को कंपनी के द्वारा और मजबूत किया जाएगा। पर दोस्तों, कुल मिला के इस तरीके के मासिव रेवेन्यू जनरेशन के पीछे जो सबसे बड़ा हाथ देखा जा रहा है वो है इंडिजनाइजेशन और मेक इन इंडिया। आप सबको पता ही होगा कि मेक इन इंडिया के अंतर्गत अब भारत में ज्यादातर हथियारों का निर्माण किया जा रहा है और भारत अगर कोई विदेशी हथियारों को खरीद भी रहा है तो उसे भारत में निर्माण कर रहा है। इवन ऐसे हथियारों के कंपोनेंटों को भी कई सारे कंपनीज के द्वारा निर्माण किया जा रहा है और सप्लाई चेन का भी ज्यादातर हिस्सा भारत में है। ऊपर से मेक इन इंडिया को तरजीह देने के कारण भारत द्वारा अधिकतम हथियार स्वदेशी कंपनियों से ही खरीदा जा रहा है। इस वजह से ऐसे स्वदेशी कंपनियों के फायदे तो हो ही रहा है, साथ में भारत में जॉब क्रिएशन के साथ साथ ऐसे सेक्टरों के डेवलपमेंट इतना तेज रफ्तार से हो रहा है कि भविष्य में खाली भारत अपने खुद के आवश्यकताओं को ही पूरा नहीं करेगा बल्कि एक बहुत बड़े एक्सपोर्टर के रूप में भी उभर के आगे आएगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।